हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet Brains प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो आइए जुड़िए Magnet Brains के साथ। आज के सेशन में मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास टेंथ की Geography में वायुमंडलीय परिसंचरण तथा मौसम प्रणालियों का अगला टॉपिक, जो कि है चक्रवात। तो चलिए इस सेशन को अपन शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले चक्रवातों के बारे में जानने से पहले आप सभी आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अब अपन शुरू करते हैं आज के सेशन को, जो कि है वायुमंडलीय परिसंचरण तथा मौसम प्रणालियों के बारे में, जिसमें आज हम जानेंगे चक्रवात के बारे में। तो चक्रवात के बारे में अपन पहले भी चर्चा कर चुके हैं, इसके पहले के जो लेक्चर्स हुए हैं उसमें भी चर्चा कर चुके हैं। तो हम सभी जानते हैं कि चक्रवात जो है निम्न वायु दाब के केंद्र होते हैं। सबसे पहले अपन सिर्फ चक्रवात की बात करें तो चक्रवात क्या होते हैं? चक्रवात जो है निम्न वायु दाब के केंद्र होते हैं। <coughs> ठीक है, जहां निम्न वायु दाब के केंद्र और बाहर उच्च वायु दाब है, तो हम सभी जानते हैं कि हवाएं या पवनें जो हैं उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब के केंद्रों की ओर जाती हैं, लेकिन चक्रवात में निम्न वायु दाब का केंद्र होता है, यानी कि केंद्र में निम्न दाब होता है, ठीक है, और बाहर होता है उच्च दाब। तो पवनें कहाँ आएंगी? उच्च वायु दाब के क्षेत्र से निम्न वायु दाब के क्षेत्र की ओर आएंगी, यानी कि बाहर से अंदर की ओर आएंगी। तो चक्रवात की इस घटना के बारे में अपन सभी जानते हैं कि पहली बात तो ये जानते हैं कि पवनें जो है उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की तरफ आती हैं और चक्रवात जो होता है निम्न वायु दाब का केंद्र होता है, इसलिए हवाएं बाहर से अंदर की ओर आती हैं। तो चक्रवात की घटना इस तरीके से उत्पन्न होती है। वहीं प्रति चक्रवात की बात करें, प्रति चक्रवात के बारे में भी अपन पहले चर्चा कर चुके हैं। तो प्रति चक्रवात की बात करें तो प्रति चक्रवात में उच्च वायु दाब का केंद्र होता है। प्रति चक्रवात में क्या होता है? उच्च वायु दाब का केंद्र होता है और बाहर की तरफ निम्न वायु दाब होता है, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ हवाएं जाएंगी अब, यानी कि इस तरीके से जो है काम होगा प्रति चक्रवात में। <coughs> ठीक है, तो चक्रवात और प्रति चक्रवात की बातें हो गई। ये हो गया अपना प्रति चक्रवात और ये हो गया अपना चक्रवात। ठीक है, अब अपन चलते हैं भाई आज की कहानी की तरफ। <coughs> अपन जानेंगे बहिरुष्णीय कटी कटिबंधीय चक्रवात क्या होता है। चक्रवात और प्रति चक्रवात के बारे में अपन बहुत डिटेल में पहले लेक्चर में पढ़ चुके हैं और उसके अंतर भी पढ़ चुके हैं कि चक्रवात और प्रति चक्रवात में क्या डिफरेंस होता है। तो अब हम जानेंगे सेशन में बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात के बारे में।
बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के बारे में। तो वे चक्रवातीय वायु प्रणालियां, बहिरुष्ण चक्रवात की बात करें, बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात की बात कर रहे हैं, तो वे चक्रवातीय वायु प्रणालियां जो उष्ण कटिबंध से दूर, जो कि उष्ण कटिबंध से दूर मध्य व उच्च अक्षांशों में विकसित होती हैं, वे चक्रवाती वायु प्रणालियां जो उष्ण कटिबंध से दूर मध्य व उच्च अक्षांशों में विकसित होती हैं, उन्हें बहिरुष्ण या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। भाई शीतोष्ण कटिबंधीय कैसे? क्योंकि उष्ण कटिबंध क्षेत्रों से दूर मध्य अक्षांशों में विकसित हो रही हैं, तो इसलिए उन्हें बहिरुष्णीय या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाएगा। तो ये तो बात हो गई बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात होता क्या है। अब आगे की बात करते हैं। <coughs> इसके बाद हम देखें तो मध्य तथा उच्च अक्षांशों में, मध्य तथा उच्च अक्षांशों में जिस क्षेत्र से ये गुजरते हैं, क्योंकि बहिरुष्ण कटिबंधी चक्रवात की स्थिति कहाँ उत्पन्न हो रही है? मध्य और उच्च अक्षांशों में। तो जब ये मध्य तथा उच्च अक्षांशों में जिस क्षेत्र से गुजरते हैं वहां की वहां की मौसम संबंधी अवस्थाओं में अचानक से बदलाव आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है। वहां की मौसम संबंधी अवस्थाओं में जो अचानक से बदलाव आएगा और बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ ही बनते हैं। जब ध्रुवों पर वाताग्र की घटना घटती है तो बहिरुष्ण कटिबंधी चक्रवात जो है ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ ही बनते हैं और उत्तरी गोलार्ध में वाताग्र के दक्षिण में कोष्ण व उत्तर दिशा से ठंडी हवा प्रभावित होती है। किन से भाई? बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात से क्या प्रभावित हो रहा है? उत्तरी गोलार्ध में वाताग्र के दक्षिण में कोष्ण व उत्तर दिशा से ठंडी हवा जो है प्रवाहित होगी, ठीक है। इतनी बातें क्लियर हो गई बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात के बारे में। तो बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या है कि वे चक्रवातीय वायु प्रणालियां जो उष्ण कटिबंध से दूर मध्य व उच्च अक्षांशों में विकसित होती हैं उन्हें बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। और मध्य और उच्च अक्षांशों में जिन क्षेत्रों से जिन क्षेत्रों से ये गुजरते हैं वहां मौसम संबंधी अवस्थाओं में तेजी से परिवर्तन ला देते हैं। अब आगे की बात करें तो <clears throat> जब वाताग्र के साथ वायु दाब कम होता जाता है, जब वाताग्र के साथ वायु दाब कम होता जाता है, वाताग्र किसे कहते हैं? पिछले लेक्चर में अपन ने पढ़ा था कि जब दो भिन्न वायु राशियां, जब दो भिन्न वायु राशियां एक दूसरे को ऊपर की तरफ ढकेलने का प्रयास करती हैं तो उससे उससे जो संपर्क क्षेत्र बनता है उसे क्या कहा जाता है? वाताग्र कहा जाता है। तो जब वाताग्र के साथ वायु दाब कम होता जाता है कोष्ण वायु यानी कि गर्म वायु उत्तर दिशा की ओर तथा ठंडी वायु दक्षिण दिशा में घड़ी की सुइयों के विपरीत चक्रवातीय परिसंचरण करती है। क्या बात कही गई है कि जब वाताग्र के साथ वायु दाब कम होता जाता है, कोष्ण वायु उत्तर दिशा की ओर, ठंडी वायु, कोष्ण यानी कि गर्म, गर्म वायु उत्तर दिशा की तरफ जाती है और ठंडी वायु जो है दक्षिण दिशा में घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में, ठीक है, दक्षिण दिशा में घड़ी के सुई की विपरीत दिशा में, ठीक है। वैसे घड़ी कैसे चलती है? ऐसे चलती है, लेकिन ये वायु कैसे चलेगी? दक्षिणी दिशा में घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में, घड़ी की सुइयों के विपरीत चक्रवातीय परिसंचरण करती है। और इस चक्रवातीय प्रवाह से, इसी चक्रवातीय प्रवाह से बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात विकसित होता है, जिसमें एक उष्ण वाताग्र तथा एक शीत वाताग्र होता है। तो ये सारी बातें हो गई किस बारे में? ये सारी बातें हो गई बहिरुष्णीय कटिबंधीय चक्रवात के बारे में। अब देखें आगे, उष्ण कटिबंधीय चक्रवात की बात करें, वो हो गई थी बहिरुष्णीय या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की बात हो गई थी। अब बात करेंगे उष्ण कटिबंधीय चक्रवात के बारे में। तो उष्ण कटिबंधीय चक्रवात आक्रामक तूफान है, बहुत ही आक्रामक तूफान है, जिनकी उत्पत्ति कहाँ होती है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के महासागरों पर होती है और ये तटीय क्षेत्रों पर गतिमान होते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं वो ये एक आक्रामक तूफान होते हैं, एक भयंकर तूफान होते हैं और इनकी उत्पत्ति कहाँ होती है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के महासागरों पर होती है और ये महासागरों से महासागरों के तटीय क्षेत्रों की तरफ गतिमान होते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात। उसके बाद देखें, ये चक्रवात आक्रामक पवनों के कारण विस्तृत विनाश, अत्यधिक वर्षा और तूफान लेके आते हैं। पहले ही अपन ने पहली लाइन में देखा, पहली लाइन में सीखा कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो है एक आक्रामक तूफान होते हैं। तो ये आक्रामक तूफान या ये चक्रवात आक्रामक पवनों के कारण विस्तृत विनाश, अत्यधिक वर्षा और तूफान जैसी स्थिति उत्पन्न करते हैं। ये चक्रवात विध्वंसक प्राकृतिक आपदाओं में से एक होते हैं। ये जो चक्रवात हैं विध्वंसक प्राकृतिक आपदाओं में से एक होते हैं। और हिंद महासागर में, हिंद महासागर में ये चक्रवात अटलांटिक महासागर में हरिकेन के नाम से, हिंद महासागर में चक्रवात के नाम से जाने जाते हैं, सिर्फ चक्रवात के नाम से, ठीक है। अटलांटिक महासागर में किस नाम से? अटलांटिक महासागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को हरिकेन के नाम से जानते हैं। और पश्चिमी प्रशांत और दक्षिण चीन सागर में, पश्चिमी प्रशांत और दक्षिण चीन सागर में किसके नाम से जाना जाएगा? इन्हें टाइफून के नाम से जाना जाएगा। और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को विली विली के नाम से जाना जाएगा।
पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में किस नाम से जाना जाएगा? विली विलीज के नाम से जाना जाएगा। एक बार फिर से रिपीट करते हैं क्योंकि ये चीज वो तो समझने की चीज थी, लेकिन अब ये जो चीज अपन पढ़ रहे हैं वो याद करने की चीज है कि हिंद महासागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को सिर्फ चक्रवात के नाम से जाना जाता है, अटलांटिक महासागर में हरिकेन के नाम से जाना जाता है, पश्चिमी प्रशांत और दक्षिण चीन सागर में टाइफून के नाम से जाना जाता है और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से इनको जाना जाता है। चलिए तो अब चलते हैं आगे। <coughs> उष्णकटिबंधीय चक्रवात, उष्णकटिबंधीय चक्रवात उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न होते हैं और विकसित होते हैं। इनकी उत्पत्ति व विकास के लिए अनुकूल स्थितियां हैं। भाई इनकी उत्पत्ति कैसे होती है, इनका विकास कैसे होता है, उनके लिए कौन-कौन सी अनुकूल परिस्थितियों की आवश्यकता होती है, उस बारे में जानने वाले हैं अब हम। तो पहली बात करें, वृहत समुद्री सतह, बहुत ज्यादा बड़ी समुद्री सतह हो जहां तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो, यानी कि गर्म हो, तब तो इन्हें उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा गया है। वृहत समुद्री सतह हो जहां तापमान कितना हो, 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो। कोरियोलिस बल का होना, ठीक है, दूसरी अनुकूल परिस्थिति। तीसरी अनुकूल परिस्थिति क्या है, इनके उत्पन्न और इनके विकास की ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर कम होना, ठीक है, ऊर्ध्वाधर पवनें जो हैं उनकी गति में अंतर कम होना। चौथी बात करें तो कमजोर निम्न दाब, कमजोर निम्न दाब क्षेत्र या निम्न स्तर का चक्रवातीय परिसंचरण का होना। कमजोर निम्न दाब क्षेत्रों या निम्न स्तर का चक्रवातीय परिसंचरण हो। और पांचवी अनुकूल परिस्थिति जो है वो ये है समुद्री तल तंत्र पर ऊपरी अपसरण हो। तो ये सारी जो पांच कंडीशन अगर होती हैं तो वहां पे क्या उत्पन्न होता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होता है। और ये सारी कंडीशन उष्णकटिबंधीय चक्रवात के उत्पन्न होने में अपनी भूमिका निभाती हैं। चलिए <coughs> अब देखें भाई, बहुत अच्छे से समझना। समुद्र तलों से लगातार आर्द्रता की आपूर्ति से ये तूफान अधिक प्रबल होते हैं। जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं जिन्हें आक्रामक तूफान की संज्ञा दी गई है, जो कि किस कहाँ उत्पन्न हो सकते हैं, उसके लिए बृहद समुद्री सतह हो, 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान हो, तो ये तूफान वहां उत्पन्न होते हैं। समुद्रों से लगातार आर्द्रता की आपूर्ति से ये तूफान अधिक प्रबल हो जाते हैं। समुद्रों से लगातार आर्द्रता मिल रही, लगातार नमी मिल रही है, तो उससे ये तूफान क्या है, ज्यादा प्रबल हो जाते हैं। और स्थल पर क्या होता है भाई, स्थल पर उन्हें नमी नहीं मिलेगी, स्थल पर जाकर आर्द्रता की आपूर्ति रुक जाएगी, ठीक है, और ये क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि समुद्र के आसपास के जो तट हैं उन्हीं पर इनका प्रभाव ज्यादा देखा जा सकता है, क्योंकि इनके लिए क्या चाहिए भाई, लगातार आर्द्रता चाहिए, लगातार नमी चाहिए, और समुद्रों से लगातार इन्हें आर्द्रता, लगातार नमी मिलती रहती है तो ये तूफान अधिक प्रबल होते हैं। लेकिन जैसे ही ये तूफान स्थल की तरफ जाते हैं, स्थल पर पहुंचकर आर्द्रता की आपूर्ति रुक जाती है, स्थल भाग में आर्द्रता या नमी नहीं मिल पाती और ये क्षीण होकर क्षीण होकर ये खत्म हो जाते हैं। वह स्थान, <coughs> अब ध्यान दें, वह स्थान जहां से उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करके उसकी जमीन पर पहुंचते हैं, वह स्थान जहां से उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करते हुए जमीन पर पहुंचते हैं, उसे क्या कहा जाता है? चक्रवात का लैंडफॉल कहा जाता है, ठीक है। आगे बात समझ में कि चक्रवात का लैंडफॉल किसे कहेंगे? वह स्थान जहां से उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करके जमीन में पहुंचेगा, उस स्थान को चक्रवात का लैंडफॉल कहा जाएगा, ठीक है। तो एक बात अपन ने समझी कि किस तरीके से किस तरीके से ये चक्रवात रुककर समाप्त हो जाते हैं और चक्रवात जहां पर जाके रुकते हैं उसे कहा जाता है चक्रवात का लैंडफॉल। दो चीजें अपन ने इस पॉइंट में सीखी। अब देखें, एक विकसित उष्णकटिबंधीय चक्रवात, एक विकसित उष्णकटिबंधीय चक्रवात की विशेषता इसके केंद्र के चारों तरफ, इसके केंद्र के चारों तरफ प्रबल सर्पिल, सर्पिल यानी कि स्पाइरल पवनों का परिसंचरण है, जिसे इसकी आंख या आई कहा जाता है। ये देखें, <coughs> ये भाग आप देखें, ये भाग आपको नजर आ रहा होगा। तो ये क्या है? एक विकसित उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। इसकी विशेषता क्या है कि इसके केंद्र के चारों तरफ, ये इसका केंद्र है और इसके केंद्र के चारों तरफ प्रबल सर्पिल स्पाइरल पवनों का जो है परिसंचरण है, जिसे इसकी आंख कहा जाता है। इस परिसंचरण प्रणाली का व्यास, इस परिसंचरण प्रणाली का व्यास 150 से 250 किलोमीटर तक होता है। कितना होता है यहाँ पे आप देख रहे होंगे, 150 से यहाँ तक देखें, आगे तक की बात करें तो 150 से 250 किलोमीटर तक इसका, इस परिसंचरण प्रणाली का व्यास होता है। यहाँ से आप देखें, चाहे आप इस तरफ जाएं चाहे आप इस तरफ जाएं, तो 150 से 250 किलोमीटर तक इसका व्यास हमें देखने को मिलता है। तो ये बात हो गई किसकी? <coughs> ये बात हो गई इस चक्रवात की, इस प्रबल सर्पिल पवनों के परिसंचरण की बात हो गई, चक्रवात की आई या आंख की बात हो गई। <coughs> अब देखें आगे, <coughs> इसका केंद्रीय जो होता है अक्षु क्षेत्र जो है वो शांत रहता है। इसका केंद्रीय क्षेत्र जो है ये एकदम शांत होता है, जहां पवनों का अवतलन होता है। अक्षु के चारों तरफ अक्षु भित्ति होती है। अक्षु के चारों तरफ आप देखें, यहाँ पे देखें, इसके चारों तरफ हमें एक दीवार टाइप की दिख रही है, दीवार को भित्ति कहा जाता है। और आंख के चारों तरफ है, चक्रवात की आंख के चारों तरफ है, इसलिए इसे अक्षु भित्ति कहा गया है। अक्षु के चारों तरफ अक्षु भित्ति होती है, जहां वायु का प्रबल व वृत्ताकार रूप में आरोहण होता है। ठीक है, आप देखें, इस वायु को भी देखें, ठीक है, तो अक्षु के चारों तरफ ये अक्षु भित्ति है, जहां वायु का प्रबल व वृत्ताकार रूप में आरोहण होता है। यह आरोहण क्षोभ सीमा की ऊंचाई तक पहुंचता है। भाई ये आरोहण जो है कहाँ तक पहुंच रहा है, यहाँ देखें आप, क्षोभ सीमा की ऊंचाई तक पहुंचता हुआ हमें नजर आ रहा है। और इसी क्षेत्र में, इसी क्षेत्र में पवनों का वेग अधिकतम होता है। किस क्षेत्र में? इसी क्षेत्र में पवनों का वेग जो है अधिकतम होता है, जो 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकता है। यानी कि पवन है 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक इस क्षेत्र में, अक्षुभित्ति के क्षेत्र में 250 किलोमीटर प्रति घंटा की तीव्रता के साथ चला करती है। अब आगे बात करें तो इन चक्रवातों से, इन चक्रवातों से जो है मूसलाधार वर्षा होती है। चक्रवात की आंख से रेन बैंड विकसित होते हैं। यहाँ पे आप देखें, डायग्राम को पीछे की तरफ देखें तो चक्रवात की आंख से जो है, यहाँ देखें, चक्रवात की आंख से रेन बैंड, रेन बैंड जो है विकसित हो रहे हैं तथा कपासी वर्षा, कपासी वर्षा बादलों की पंक्तियां बाहर की ओर विस्थापित हो जाती हैं। ये देखें, एक मिनट, हाँ ये देखें, कपासी वर्षा मेघ जो है वो पंक्ति के रूप में बाहर की तरफ स्थित हो चुके हैं। चक्रवात की आंख से रेंड बैंड विकसित होते हैं और तथा कपासी वर्षा बादलों की पंक्तियां बाहर के क्षेत्रों की ओर जो है विस्थापित हो जाती हैं। ठीक है, <coughs> अब देखें अक्षु के चारों तरफ, अक्षु के चारों तरफ, एक सेकेंड, <coughs> हाँ, ये चक्रवात तूफान तरंगें उत्पन्न करते हैं। ये चक्रवात जो है तूफान तरंगें उत्पन्न करते हैं और तटीय निम्न इलाकों को जो है जल प्लावित कर देते हैं, यानी कि भारी मात्रा में वर्षा होती है और जो तटीय निम्न इलाके होते हैं वो जल प्लावित हो जाते हैं। और ये तूफान जब स्थल पर पहुंचता है, ये तूफान जब स्थल पर पहुंचता है तो धीरे धीरे खत्म हो जाता है। इस तरीके से चक्रवात का लैंडफॉल हो जाता है, यानी कि चक्रवात स्थल पर पहुंचकर खत्म हो जाता है। <coughs> अब हम बात करेंगे तड़ित झंझा व टॉर्नेडो के बारे में, थंडर स्टॉर्म्स एंड टॉर्नेडोज। अब देखें, अन्य विध्वंसक स्थानीय तूफान, अन्य विध्वंसक स्थानीय तूफान तड़ित झंझा तथा टॉर्नेडो है। अभी अपन ने क्या पढ़ा था भाई, उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान जिनको हरिकेन के नाम से जाना जाता था, विली विलीज के नाम से जाना जाता था, कई अन्य नामों से भी जाना जाता था। अब हम देखें अन्य विध्वंसक तूफान भी हैं जिनको तड़ित झंझा तथा टॉर्नेडो कहा जाता है। <coughs> ये अल्प समय के लिए रहते हैं, ये बहुत कम समय के लिए रहते हैं, अपेक्षाकृत कम क्षेत्रफल तक सीमित रहते हैं, यानी कि जितने क्षेत्रफल तक उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान रहते हैं उतने क्षेत्रफल तक ये नहीं रहते, ये अपेक्षाकृत कम क्षेत्रफल तक रहते हैं, लेकिन आक्रामक होते हैं, ठीक है, यानी कि विनाश का कारण बनते हैं। तड़ित झंझा उष्ण आर्द्र दिनों में प्रबल संवहन के कारण, संवहन में क्या होता है भाई, वायु ऊपर की तरफ लंबवत उठती है। संवहन में अपन ने पढ़ा था चालन, संवहन, विकिरण, तीनों चीजों के बारे में पढ़ा था। यहाँ पे बात हो रही है संवहन की। संवहन में वायु ऊपर की तरफ उठती है, गर्म वायु लंबवत रूप से ऊपर की ओर उठती है और ऊपर पहुंचकर बादलों का निर्माण करती है और बारिश होती है, ठीक है, ये चीज पढ़ी थी। तो तड़ित झंझा जो है उष्ण आर्द्र दिनों में यानी कि गर्म और नमी के दिनों में प्रबल संवहन के कारण उत्पन्न होती है। तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी वर्षी मेघ है जो कि गरज व बिजली उत्पन्न करते हैं। तड़ित झंझा किसे कहा जाता है? तड़ित झंझा यानी कि जब बिजली चमकती है, बादल गरजते हैं, बादल बनते हैं। तो तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी वर्षी मेघ है जो गरज व बिजली उत्पन्न करते हैं। जब यह बादल, जब ये बादल तड़ित झंझा के रूप में विकसित जो कपासी वर्षी मेघ हैं या कपासी वर्षा के जो बादल हैं, जब यह बादल अधिक ऊंचाई तक चले जाते हैं जहां तापमान शून्य से भी कम रहता है, कितना? क्योंकि ऊपर जाने पर क्या होता है, अपन ने क्या पढ़ा था, ऊपर जाने पर तापमान कम होता है। तो जब यह बादल अधिक ऊंचाई तक चले जाते हैं जहां तापमान शून्य से भी कम रहता है, यानी कि माइनस में रहता है, माइनस डिग्री में रहता है, <coughs> तो इससे ओले बनते हैं। भाई बर्फ कब बनता है? जब बहुत कम टेम्परेचर हो। तो जब बादल ऊपर जाते हैं, उतने ऊपर पहुंच जाते हैं जहां टेम्परेचर शून्य से भी कम यानी कि माइनस में होता है, तो इससे क्या बनेंगे भाई? इससे ओले बनते हैं और ओलावृष्टि होती है। तो समझ में आया कि ओले कैसे बनते हैं और ओलों की बारिश कैसे होती है। अब देखें, आर्द्रता कम होने पर ये तड़ित झंझा धूल भरी आंधियां लाते हैं। जब धूल भरी आंधी चलती है तो ये समझ लो, ये समझ लो कि तड़ित झंझा में जो है आर्द्रता नहीं है, मौसम में आर्द्रता नहीं है, इसलिए धूल भरी आंधी चल रही है। तो आर्द्रता कम होने पर ये तड़ित झंझा धूल भरी आंधियां लेकर आते हैं। तो तड़ित झंझा की चर्चा हो गई। <coughs> अब देखें आगे और, तड़ित झंझा की विशेषता उष्ण वायु का प्रबल ऊर्ध्व प्रवाह है। अपन ने बिल्कुल देखा था कि संवहन के माध्यम से तड़ित झंझा में ऊपर की ओर वायु उठती है और बादलों का निर्माण करती है और तड़ित झंझा जो है कपासी वर्षी मेघ के रूप में जाने जाते हैं जो बिजली और गरज उत्पन्न करते हैं। यही चीज अपन ने अभी पढ़ी थी। तो तड़ित झंझा की विशेषता क्या है? उष्ण वायु का यानी कि गर्म वायु का प्रबल ऊर्ध्व प्रवाह है। प्रबल ऊर्ध्व प्रवाह यानी कि ऊपर की तरफ गर्म वायु जारी है, जिसके कारण बादलों का आकार जो है बढ़ता जाएगा। जिसके कारण क्या होता जाएगा भाई, बादलों का आकार जो है वो बढ़ता जाएगा और ये अधिक ऊंचाई तक पहुंचते जाएंगे, ये अधिक ऊंचाई तक पहुंचते जाएंगे और वर्षा का ये कारण बनते हैं। ठीक है, अब देखें तत्पश्चात नीचे की तरफ वात प्रवाह यानी कि वायु का प्रवाह, तत्पश्चात नीचे की तरफ वात प्रवाह पृथ्वी पर ठंडी वायु, पृथ्वी पर ठंडी वायु व वर्षा लेके आते हैं। ठीक है, अब ऊपर गर्म हवाएं ऊपर उठी, बादलों का निर्माण किया, फिर बारिश भी होगी, तो इसके पश्चात क्या होता है कि नीचे की तरफ वात प्रवाह होता है और पृथ्वी पर ठंडी वायु व वर्षा लेके आते हैं। भयानक तड़ित झंझा से कभी-कभी वायु आक्रामक रूप में हाथी की सूंड की तरह सर्पिल अवरोहण करती है और इसमें केंद्र पर क्या होता है, अत्यंत कम वायु दाब होता है। केंद्र पर अत्यंत कम वायु दाब होता है और यह व्यापक रूप से भयंकर विनाशकारी होते हैं और इस परिघटना को टॉर्नेडो कहा जाता है। केंद्र पर अत्यंत कम वायु दाब होना यानी कि केंद्र पर निम्न दाब की स्थिति होना, ठीक है, केंद्र पर निम्न दाब की स्थिति होना यानी कि बाहर उच्च वायु दाब है, उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब क्षेत्र की ओर पवनें जब चला करती हैं तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है चक्रवात। और जब केंद्र पर अत्यंत कम वायु दाब होता है और यह व्यापक रूप से भयंकर और विनाशकारी होते हैं, इस परिघटना को टॉर्नेडो कहा जाता है। क्लियर हो गई सारी बातें कि किस तरीके से <coughs> किस तरीके से चक्रवात उत्पन्न होते हैं, किस तरीके से चक्रवात शांत होते हैं और किस तरीके से तड़ित झंझा उत्पन्न होती है, ऊपर की तरफ गर्म धाराएं, गर्म वायु ऊपर की ओर उठती है, बादलों का निर्माण होता है, बारिश होती है। और जब ये बादल ज्यादा ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं जहां तापमान शून्य से भी कम होता है, माइनस में होता है, और ओलों का निर्माण होता है और ओलावृष्टि होती है। इतनी सारी बातें आप सभी को क्लियर हुई। अगर इतनी सारी बातों में कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, आपके हर सवाल का आंसर जो है बहुत अच्छे से दिया जाएगा। अब देखें <coughs> टॉर्नेडो सामान्यतः मध्य अक्षांशों में ही उत्पन्न होते हैं। टॉर्नेडो के उत्पन्न होने की जगह कौन सी है? मध्य अक्षांशों में ही उत्पन्न होते हैं। समुद्र पर टॉर्नेडो को क्या कहा जाता है? जल स्तंभ कहा जाता है, वाटर स्पाउट्स कहा जाता है। टॉर्नेडो सामान्यतः मध्य अक्षांशों में उत्पन्न होते हैं और समुद्र तट पर टॉर्नेडो को क्या कहा जाता है? जल स्तंभ कहा जाता है। ये आक्रामक तूफान, ये आक्रामक तूफान वायुमंडलीय ऊर्जा वितरण में भिन्नता या अस्थिर वायु के व्यवस्थित होने की अभिव्यक्ति है। क्या बात कही गई है? ये जो टॉर्नेडो नाम के आक्रामक तूफान है, वायुमंडलीय ऊर्जा वितरण में भिन्नता के व्यवस्थित होने की अभिव्यक्ति के रूप में जाना जाता है। और इन्हीं तूफानों से, इन्हीं तूफानों से स्थितिज व ताप ऊर्जा, इन्हीं तूफानों से स्थितिज व ताप ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और अशांत वायुमंडलीय दशाएं पुनः स्थिर स्थिति में लौट आती हैं। तो इस तरीके से अपनी संपन्न होती है टॉर्नेडो की घटना। <clears throat> यहाँ तक अगर कोई डाउट हो आप बेफिक्र होके कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, आपके हर क्वेश्चन का जवाब यहाँ से दिया जाएगा। और इस तरीके से जो है चक्रवात का जो सेशन था वो यहीं पर ख़त्म होता है। ये चैप्टर जो है, चैप्टर भी यहीं पर ख़त्म होता है। इस चैप्टर को जो है कई सारे पार्ट्स में मैंने आपको पढ़ाया है। तो आपको क्या करना है भाई, अगर पिछले पार्ट्स अगर आपने नहीं पढ़े हैं इस चैप्टर के, तो पिछले पार्ट्स को भाई आप पीछे जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में पूरा Geography का 11th क्लास का जितना भी अभी सिलेबस में आपको पढ़ा चुकी हूँ, सारा का सारा वहां पर बहुत अच्छे से दिया गया है। सारे वीडियोस दिए गए हैं, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस दिए गए हैं, multiple choice question, most important question, सारा कुछ, one shot revision, quick revision, 15 minute का क्विक रिवीजन भी दिया है। तो सारी चीजें आप वहां से बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ सकते हैं। और ये सारी चीजें आपको कहाँ मिलने वाली हैं, Magnet Brains की यूट्यूब चैनल में प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, एप्लीकेशन पर और वेबसाइट पर तीनों जगह उपलब्ध हैं। अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहां से आप दोनों चीजें अवेल कर सकते हैं। इसके साथ ही हम आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं कुछ टॉप कोर्सेज, जैसे कि CBSE English medium, CBSE Hindi medium, तीन स्टेट बोर्ड को भी हम कवर करते हुए चलते हैं, जिनमें है यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और mb बोर्ड। इसके अलावा कुछ और कोर्सेज भी हमारे पास उपलब्ध हैं जो कि हैं स्पोकन इंग्लिश, सीवीटी, एनटीएससी और ओलंपियाड। ये सारे कोर्सेज एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध हैं। जी हाँ, तो अब आपको क्या करना है भाई, आपको जो है सारे कोर्सेज को बहुत अच्छे से पढ़ना है। एक ही चैनल पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ सारी चीजें आपको फ्री में दी जा रही हैं। और हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स जो है यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी अवेलेबल है। तो आज के सेशन को आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है और चैनल से जुड़ी सारी अपडेट को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.